आज कहानी उस लड़के की, जिसके चेहरे पर हैं लंबे-लंबे बाल, हनुमान मानकर पूजा करते थे लोग ये हैं मध्यपदेश के रतलाम मैं रहने वाले 17 साल के ललित पाठीदार पहली बार अगर आप ललित के चेहरे को देखेंगे, तो शायद डर जाएंगे चेहरे पर होगे इन बालों की वज़े से बचपन में ललित को बाल हनुमान का रूप मानकर गामवाले उनकी पूजा भी करने लगे थे ललित रतनाम नादलेट गाउं के रहने वाले हैं, उनके पिता बकट नाल पाठीदार एक किसान है चार बहनों में एकलोते भाई हैं ललित और गाउं के ही सरकारी स्कूल में बारवी की पढ़ाई कर रहे हैं चेहरे पर बाल हुनी की वज़े से ललित को खाना खाने में काफी परिशानी होती है क्योंकि खाना खाते समय बाल उनके मुह में आ जाते हैं और वो सही ढंग से खाना भी नहीं खा पाते ललित की इस बीमारी को कई डॉक्टरों ने देखा लेकिन आज तक उनकी बीमारी का इलाज नहीं मिला ललित के चेहे पर बच्पन से ही लंबे लंबे बाल है बड़े बड़े डॉक्टरों को दिखाने के बाद भी उनकी इस बीमारी का इलाज नहीं हो पाया हलाकि बताय जा रहा है कि डवलोदा के एक डॉक्टर का कहना है ललित जब 21 साल का हो जाएगा उसके बाद प्लास्टिक सरजरी करने की बात कही गई इसलिए अब ललित अपने 20 साल होने का इंतजार कर रहे है लेकिन चेहरे पर उगे इन बालों ने ललित की परिशानी को इसलिए और बढ़ा दिया क्योंकि अच्छे अच्चों का इलाज करने वाले डॉक्टर के समझ से परी की बात हो जाए तो समझ सकते हैं मामला इतना आसान तो नहीं होगा अब देखना है कि ललित की इस बीमारी का इलाज कब तक और कौन कर पाता है जेबिटी लाइब के लिए रतलाम से नवीन टाक की रिपोर्ट